हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हम आपकी छठी क्लास की से आठवीं तक के लिए जो गतिविधि पत्रक आई है 21 जनवरी के लिए, वो करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे या अपने शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिख देंगे। कहता बहुत समय समय बहुत कीमती है। समय क्या है? बहुत कीमती है। हमारे अध्यापक हमें हर काम समय के अनुसार के लिए हमारा मार्गदर्शन करते हैं कि हमें हम हर काम समय के अनुसार करना चाहिए। काम समय पर करने में घड़ी हमारी मदद करती है। काम हम समय पर करें उसके लिए घड़ी हमारी मदद करती है। आइए अब समय के बारे में और जानते हैं। समय के बारे में क्या जानते हैं? हम जानते हैं एक घंटे में कितने मिनट होते हैं? साठ मिनट। और एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं? साठ सेकंड। यानी कि साठ मिनट को जब एक साथ मिला देते हैं तो वो एक घंटा बन जाता है, और जब साठ सेकंड को एक साथ मिला देते हैं तो वो एक मिनट बन जाता है, ठीक है। तो देखिए आगे कहता है एक दिन में चौबीस घंटे हैं। एक दिन में चौबीस, बारह घंटे के अंतर के लिए हम, बारह घंटे के अंतर के लिए हम एएम या पीएम का उपयोग करते हैं। जैसे या तो हम एएम में पढ़ते हैं टाइम को या पीएम में। जैसे रात के बारह बज के एक मिनट से दिन के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक हम एएम का इस्तेमाल करते हैं। रात को बारह बज के एक मिनट से सुबह यानी कि दोपहर के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक हम एएम का इस्तेमाल करते हैं। और दिन के बारह बज के एक मिनट से, जब दोपहर को बारह बज के एक मिनट होते हैं तब से लेकर रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक हम पीएम का इस्तेमाल करते हैं। उदाहरण पे प्रातः छः बजे, अगर सुबह के छः बजे हैं कि तो हम प्रातः छः बजे लिखते हैं, यानी कि एएम लिखेंगे। सायंकाल के अगर छः बजे हैं तो घड़ी को सायंकाल के छः बजे कहा जाता है। आओ कोशिश करते हैं। आगे कहता है हम कुछ क्या करते हैं जी, कोशिश करते हैं। कहता है समय दिया हुआ है, समय आपको दिखाना एएम में या पीएम में, एएम में या पीएम में, ठीक है जी। सुबह के चार बजे, सुबह के चार बजे तो हम क्या लिखेंगे, फोर ए एम लिख देंगे, ठीक है, चार ए एम। और सुबह के नौ बजे में हम क्या लिख देंगे, नौ ए एम लिख देंगे। क्या लिख देंगे हम, नौ ए एम, ठीक है। और शाम के सात बजे में जब दोपहर ग्यारह, दोपहर के बारह बजे के बाद की बात हो गई तो क्या लिखेंगे, सेवन पी एम। क्या लिख देंगे हम, सेवन पीएम, ठीक है जी, ओके। अब कहता है नीचे दिए गए कार्य, नीचे कुछ कार्य दिए गए हैं, नीचे कुछ कार्य दिए गए। जब आप ये काम करते हैं नीचे दी गई घड़ी दिखाइए। नीचे आपको घड़ी दिखाई दी, उसमें घड़ी में टाइम बताना है आपको कि हाँ जी हम इतने बजे ये काम करते हैं, इतने बजे हम ये काम करते हैं। तो सुबह उठने का समय, हम सुबह कितने बजे उठते हैं, सब बच्चों के उठने का अलग-अलग समय हो सकता है। कुछ पाँच बजे उठते हैं सुबह को, कुछ छः बजे, कुछ सात बजे। तो आप जितने बजे भी उठते हो घड़ी में दिखाएंगे। देखिए किस तरह से, जैसे कि सुबह उठने का समय हमें दिखाना है, हम दिखा देंगे इसको। हमने मान लिया कि हम सुबह को सात बजे उठते हैं, तो ए बड़ी सुई बारह पर, ठीक है, और छोटी सुई कहाँ दिखाएंगे हम, सात पर दिखा देंगे। बड़ी सुई बारह पर और छोटी सुई सात पर दिखा देंगे। इस तरह से हम दिखा देंगे कि हम सात बजे सुबह को उठ जाते हैं, ठीक है। अब दूसरा क्या है जी, दूसरा है घर पर पढ़ाई का समय। घर पर पढ़ाई का समय, हम कितने बजे घर पर पढ़ाई करते हैं, तो हम सुबह को सात बजे उठने के बाद नाश्ता वगैरह करते हैं और नौ बजे घर पर पढ़ने बैठ जाते हैं। तो बारह नौ बजा देंगे हम, समझो, ठीक है, कितने बजा देंगे हम, नौ बजा देंगे। घंटे मिनट की सुई कहाँ होगी, बारह पर होगी, ठीक है। बारह बजे दिखा दीजिए थोड़ा सीधा ये, और मिनट की सुई कहाँ होगी आपकी, घंटे की सुई नौ पर होगी, ठीक है जी। ये आपके नौ बज के, ठीक है जी। अब आगे देखते हैं, आगे क्या है जी, आगे है जी खेलने का समय। आगे क्या है आपका, खेलने का समय। क्या आप खेलते किस वक्त हैं? हम दोपहर पढ़ाई करने के बाद नौ से ग्यारह हम पढ़ाई करते हैं, उसके बाद हम ग्यारह बजे खेलते हैं। ग्यारह बजे हम क्या करते हैं जी, खेलते हैं। तो ग्यारह बजा देंगे हम घड़ी में अब कि बारह बजे मिनट की सुई और घंटे की ग्यारह पर होगी, ठीक है। इस तरह से हम क्या करते हैं, ग्यारह बजे, ठीक है जी, इस तरह से हम ग्यारह बजे खेलते हैं। आप कुछ भी समय दिखा सकते हैं जो आपका खेलने का समय हो, जो आपके पढ़ने का समय हो। तो देखते हैं आगे क्या कहता है। आगे कहता है परिवार के साथ वक्त बिताने का समय। जब पापा वगैरह सब शाम को आ जाते हैं तो हम शाम को आठ बजे खाना वगैरह खाते हैं और उसके बाद परिवार के साथ ही वक्त बिताते हैं। तो हम शाम को आठ बजे दिखा देंगे कि हम आठ बजे परिवार के साथ वक्त दिखा बिताते हैं, ठीक है।
ठीक है जी, ये आठ बजे क्या हो गया? परिवार के साथ वक्त बिताने का समय। तो इस तरह से आप घड़ी बना देंगे, ठीक है। और आप आगे देखते हैं, आगे क्या है क्वेश्चन। आगे कहता है उपरोक्त घड़ी में, ऊपर आपको घड़ी दे रखी है, उपरोक्त घड़ी ए बी सी डी में, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। अंकित समय से संबंधित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अंकित समय से संबंधित आपको निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न है, कौन सी घड़ी में ढाई बजे, यानी कि दो बजकर तीस मिनट। तो हमें दिखाई दे रहा है कि डी घड़ी के अंदर कौन सी घड़ी है, डी। तो कौन सी घड़ी में ढाई बजे हैं बता देंगे हम, डी घड़ी के अंदर। ठीक है जी। घड़ी बी में कितने बजे हैं? बी हमारी ये रही, बी घड़ी में कितने बजे? बारह। ये हमारे बारह बजे हैं। ठीक है जी। अब कहता है किस घड़ी में बारह बजने में दो घंटे पैंतालीस मिनट है, यानी कि बारह बजने में नौ दो घंटे पैंतालीस मिनट का मतलब क्या होगा? नौ बजकर पंद्रह मिनट। अब नौ बजकर पंद्रह मिनट किसमें है जी? सी के अंदर हमें दिखाई दे रहे हैं। किसमें? सी घड़ी में। तो क्या दिखा देंगे उत्तर इसका? सी। इस तरह से बेटा आपकी worksheet कंप्लीट होगी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो worksheet को अच्छे से कर लीजिएगा और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।